So, hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग, एक और animated वीडियो, इस वीडियो का नाम है Memories of Childhood, Memories of Childhood दो पार्स में डिवाइड है, पहले पार्ट का नाम है Cutting of My Long Hair Badget का लाजा, और दूसरे पार्ट का नाम है We Two Are Human Being by Bama, अगर आपको इस चेप्टर एक उसांसर्स चाहिए हैं, तो मेरी एक खुद की बुकईया, एक्जाम 24, आप उसे ले सकते हैं, उसमें बहुती बहती बहतरीन तरीके की कुशन है, आंसर्स हैं, सब कुछ हर्स में आईए स्टार्ट करते हैं पहला पार्ट, मुझे याद है मेरी जिंदेगी का वो पहला स्कूल डे, लैंड ओफ एपल, तेज बरफीली हवाय चल रही थी, पूरा जो फर्स था वो बरफ से ढका हुआ था, और पेडों पे पत्तिया भी नहीं थी, ठंड का मौसम था, मैंने बहुत टाइट कपड़े पहन रखे थे, और मेरे जूते भी बूट सूस थे, उस बोडिंग स्कूल में सबके कपड़े थोड़े से अजीब थे, सबका हेरिस्टाइल थोगा सा अजीब था और मैं थोगा सा नेटिव अमेरिकन हूँ, तो मेरा हेरिस्टाइल बिलकुल ओल चालीफ पहेरिस्टाइल था, और मुझे उस बर पर प्राओड भी था, मैं भी चुप चाप उस gate में एंट्रे कर देती हूँ जैसे ही मैं अंदर जाती हूँ मुझे पर चलता है कि ओह ये तो canteen है इसका मतलब यहाँ पे breakfast होने वाला है सबी के सबी लोग जो है अपने respective chairs के आगे खड़े हो जाते हैं और मैं भी अपने chair के खड़े होके उसको pull करके उस पर बैठ जाती हूँ मैं जैसी ही बैठती हूँ मुझे realize होता है कि oh my god सब के सब लोग खड़े हैं और सिफ मैं ही बैठी हुई है वहां से boys की भी entry होती है तो मुझे बड़ा annoying लगता है कि सब लोग मुझे ऐसे घूर रहे हैं मेरा जो blanket होता है वो मेरे कंदों से गिर जाता है मैं जैसे तैसे hopeless होके खड़ी होती हूँ तब ही एक और बैल बसती है और सब लोग बैठ जाते हैं अब सब लोग दुबारे मुझे घूर रहे हैं कि यार जब मैं बैठी थी सब लोग खड़े थे और जब मैं खड़ी हुई तो सब लोग बैठ गए हैं यह moment मुझे बहुत awkward feel कराता है एक pale face woman मुझे घूर रही होती है और मैं बहुत hopeless हो जाती हूँ एक और बैल बसती है और सबी लोग खाना स्टार्ट कर देते हैं और मैं रोना स्टार्ट कर देती हूँ कि मुझे चम्मस से खाना नहीं आता बहुत बेकार दिन था यार वो ऐसा लग रहा था जैसे खाना भी फॉर्मुले से ओड़ा इटिंग बाई फॉर्मुला मुझे इफॉर्मुला बिल्कुल समझ में नहीं आया जैसे तैसे दिन बीता साम को मेरी एक दोस्त आती है और कहती है तेरे को पता है तेरे बाल कटने वाले हैं अरे जुडविन तुम ऐसा क्यों कह रहे हो कि मेरे बाल कटने वाले है हाँ एक पेल फेस विमेन तेरे बालों के बारे में बात करे दी तेरे बाल बहुत हैवी है तेरे बाल कटेंगे नहीं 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 ये बाल तो मेरे कल्चर के निसा नहीं है मैं अपने बाल नहीं कटवाऊंगी देखो इस स्कूल के आगे तेरे को जुकना पड़ेगा वो लोग पावरफुल हैं तो कुछ भी नहीं कर सकती तेरे को अपना बाल कटवाना ही पड़ेगा देखिए मैं स्ट्रगल करूँगी मेरी मम्मी कहती हैं कि बाल उसके छोटे होते हैं जो कायर होते हैं कैदी होते हैं अपराधी होते हैं या जिनके हाँ कोई मर जाता है और मेरे हाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है तो मैं तो बाल नहीं कटवाने वाली अगले दिन सुबह मैं जो है बिना किसी के नोटिस करे जल्दी उठ जाती हूँ और क्रॉलिंग करते हुए सीडियों के सहारे उपर चले जाती हूँ और एक छोटे से कमरे में एंट्री ले लेती हूँ मैं चुप चाप क्रॉल करते हुए बैट के नीचे गुज जाती हूँ यहाँ पे मुझे कोई देखेगा नहीं थोईर बाड मेरी आवाज मुझे आने लग जाती है मेरी आवाज दिए-दिर मेरे पास आरे गी है कोई मेरा नाम पोकार रहा है तबी एकक्दम से गेट खुल जाता है और रूम में रॉस्ट्नी आ जाती है कोई एक इंसान परदा हटा लेता है और थोईरे बाद वो नीचे देखते हैं और मुझे वो नीचे बैट के नीचे पा लेते हैं वो लोग मुझे जबरदस्ती खीशते हुए नीचे लेके आ रहे हैं प्लीज मुझे छोड़ दो, प्लीज मुझे छोड़ दो, वो लोग मुझे नहीं छोड़ रहे हैं उन्होंने मेरे हाथ को बहुत टाइट पकड़ रखा है और मेरे जबरदस्ती वो नीचे लेके चले गए प्लीज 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 मेरे बाल मत काटो प्लीज प्लीज मेरे बाल मत काटो उन्होंने मेरे को जबरदस्ती एक कुर्सी बठा दिया उन्होंने मेरे बाल बेरहमी से काट दिये ऐसा लग रहा था जैसे एक भेड़ी के बाल काटे जाते हैं मुझे बहुत कायरता फील हो रही थी मैं बहुत हारी हुई फील हो रही थी यही थी मेरी कहानी cutting off my long hair कर दो बहुत है कर दो बहुत है कर दो बहुत है कर दो करते हैं कर दो हृप महुत है कर दो अजय कर दो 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 कर दो